स्कूल की वार्षिक पिकनिक का दिन आ गया था। आदित्य और उसके सहपाठी खुले मैदान में पहुंचे। वहां तरह तरह के खेलों का आयोजन किया गया था। कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे, कुछ रस्सी कूद रहे थे। आदित्य और उसके दोस्तों रोहित, केशव और निशांत को एक अलग ही मजा लेना था। वे रस्साकशी की प्रतियोगिता के लिए जोश से तैयार हो रहे थे। दो टीमों में बंटकर उन्होंने एक मोटी रस्सी के बीचों बीच गांठ लगाई। एक तरफ आदित्य, रोहित और उनकी टीम के दो और लड़के खड़े हो गए। दूसरी तरफ केशव, निशांत और उनकी टीम के बाकी बच्चे खड़े थे। शिक्षक ने सीटी बजाई और रस्साकशी शुरू हो गई। दोनों टीमें पूरे जोर से रस्सी खींचने लगी। उनके चेहरे लाल हो गए और वे जोर जोर से चिल्ला रहे थे, हैंग हैसा, है हैसा। रस्सी कभी एक तरफ खिंचती तो कभी दूसरी तरफ। कोई हार मानने को तैयार नहीं था। अचानक आदित्य की टीम का पैर फिसल गया और केशव की टीम तेजी से रस्सी खींचकर मैदान के बीच तक खींच ले गई। हार का सामना करना पड़ा। हालांकि हारने वाली टीम थोड़ी निराश जरूर हुई, लेकिन खेल के रोमांच ने उनकी सारी थकान मिटा दी। हार जीत से ज्यादा उन्हें साथ मिलकर खेलने का मजा आया।